हेलो फ्रेंड वेल्कम इन माई चैनल सफीना केचन आज हम सेयर करेंगे स्वीट की एक नियू रस्पी मिठा या तो आपने बहुत बनाई खाई होंगी इस रस्पी को एक बार बनाकर खा लेंगे तो उगलिया चाटते ही रह जाएंगे एक चोटी लोकी लिया है लोकी को धूल लिया है इसको छिल लेते हैं लोकी के छिल के को इसी तरह सताल लेते हैं लोकी को छिल लिया है आगे पीछे कट कर लेते हैं इस तरह से चलते हैं अगले प्रोस्सेस की तरह लोकी को कद्दूखस कर लेते हैं लोगिव कद्दू कस कर लिया है चलते हैं हमेले प्रोसेस कर लिया कडाही गरम हो गई है दो चमज घी आट करते हैं गी गरम हो कई आज को मीडियम रखा आदा चमज लाची पोड़र अट करते हैं कद्दू कस की हुए लोगिए अट करते हैं मीडियम आट पर लोगिव को बराबर चलाते हुए गी में होन लेते हैं मिठाईया तो आपने बहुत वही हुए एक बार इस तरीके से बनाकर खा लेंगे तो उगलिया चाड़ते रहे जाएंगे बराबर चलाते हुए मेडियम आट पर लोगिव के पानी को सुखा लिया है एक कब दूद अट करते हैं बराबर चलाते हुए मेडियम आट पर लोगिव को दूद के साथ पका लेते हैं दूद के साथ गला कर भूल लिया है एक बाउन खोया एक करते हैं एक चमच के उड़ा वाटर एट करते हैं एक पिंच गिरीन फूट कलर एट करते हैं सभी चीज़े को मिक्स कर लेते हैं तेज आज पर घी छोड़ने के बराबर भूल लेते हैं गी छोड़ने के घुटने लगा हगवाबन कर त्यार हो गया है गय साफ कर देते हैं चीनी के जगापे हमने जिन्दगी स्टीबिया का लिक्विज सूटनर उसकिया है अच्छे से मिक्स कर लिया है बन कर त्यार हो गया है अगर आप चीनी खाना पसंद कर दें तो प्रूबर फिरी के जगापे आप चीनी पीश कर सकते हैं मिक्स द्राइपूर्ड करते हैं त्यार कर लिया है बर्फी को चमट के साथ से शेट कर लेते हैं बर्फी को उपसे ड्राइफ पूर्ट से गानुसी कर लेते हैं प्रेजर में ए घंटे के लिए रख देते हैं सेट होने के लिए लौकी की बर्फी अच्छे-च्छे सेट हो चुकी है इसे पीस में कट कर लेते हैं लौकी की स्वादिश बर्फी सर्फ करने के लिए तयार है इस रेस्पी को आप ज़रूर ट्राइ करें आप भी बनाएं खाएं एंजाए करें अपने फैमिली फ्रेंड में सेयर करें थैंक्स पार वाचिंग माई वीडियो